आज हम types of GST returns के बारे में बात करेंगे। GST return व्यवसायों के लिए आवश्यक होते हैं, जिनमें उनकी sales, purchases and tax liability की जानकारी प्रदान की जाती है। सबसे कॉमन टाइप्स में GSTR-1, GSTR-3B और GSTR-9 शामिल हैं। GSTR-1 outward supply. GSTR-1 में आपकी आउटवर्ड सप्लाई की जानकारी शामिल होती है, जिसमें बिक्री और बिल शामिल होते हैं। सुनिश्चित करें कि आपकी कर योग्य सप्लाई की सटीक रिपोर्टिंग हो रही है और प्रॉपर डॉक्यूमेंटेशन तौर रखें। GSTR 3B summary return. GSTR 3B monthly summary return, जिसमें आप अपनी टैक्स लायबिलिटी की घोषणा करते हैं और पेमेंट करते हैं। इसमें इनपुट और आउटपुट टैक्स की जानकारी शामिल होती है, साथ ही किसी भी असंगतता के लिए समायोजन किया जाता है। GSTR 9 annual return. GSTR 9 एक Annual Return है जो एक फाइनेंशियल ईयर के लिए सभी GST लेन देन का संक्षेप में विवरण प्रदान करता है। यह आपके बिजनेस एक्टिविटीज का कॉम्प्रिहेंसिव ओवरव्यू प्रदान करता है। And other business related services के लिए Legal Suvidha को फॉलो करें, शेयर करें।